हेले स्टूडेंट्स आर्जी स्टूडेट चनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं। मेरा नाम राहुल है। मैं एक टीचर हूँ। इस वीडियो में आपको स्री लाल भादु सास्त्री राष्टे संस्कृत विश्विद्धाल है। स्रेलाल भारदु सास्त्री नैश्नल संस्कृत यूनिवर्सिटी a central university established by an act of Parliament formally SL, BSR, संस्कृत विध्या पीठ, deemed to be university यह accredited A grade by tank है यहाँ पे MA योगा और अधर कोर्सेस के एड्मिसन के लिए नोटिफिकिसन आ चुका है, समझ में आपको जानकारी दी जाएगी और मैं आपको बताना चाहूँगा जो गनिडेट से स्रीलाल भारदु सास्तरी राष्टे संस्कित्स विश्विधाले, न्यू डेली के MA योगा और अधर युनिवरसिटी जैसे की मुराजी दिसाइड नाशनल इस्ट्टूडिव योगा के डिप्लोमाइन योगा साइंस, देव संस्ती युनिवरसिटी हरिद्वार, पातांजली युनिवरसिटी हरिद्वार, कुरकुल कांगडी युनिवरसिटी हरिद्वार, पत्ना युनिवरसिटी, लखनो युनिवरसिटी और अन्य सभी युनिवरसिटी और इस्टूडियोर्स के योगा इंट्रेंस प्रिप्रेशन कर रहे हैं और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा चैनल को सब्सक्राइब अबसे कर लें ताकि इंप्रण गोशन के वीडियो दो मिलते रहें और विबन जॉप्स और एडमिस आते हैं उसकी जांकारी मिलती रहें वीडियो को स्रीलाल बाहदु सास्त्री राष्टे संस्क्रित विश्विध्धाल है जो कि एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है स्टैब्लिस बाए एक्ट ऑप पालियमेंट एक्रिडेटेड एग्रेट बाए नैक इसमें एडमिसन नोटिस आ चुका है तो यह समंद में मैं आपको जंगा स्रीलाल बाहदु सास्त्री राष्ट नैशनल संस्क्रित विश्विश्विश्टी सेंट्र विश्विश्विश्टी बीफोर कुदब इंस्टिशनल एरिया कटवारिया सराय न्यू डेली 110016 एडमिसन नोटिसर 1 2022-23 ओन्लाइन अप्लिकेशन इन प्रिस्क्राइब फॉर् एडमिसन इन्टो दा फॉलॉविंग रेगुलर और सेल्फ फाइनाइज्व पार्ट ताइम कोर्सेज फोर दा एकडेमिक सेशन 2022-23 तो यहां पर ऑन्लाइन अप्लिकेशन प्रिस्क्राइब फॉर्वेट में इन्वाइट की जा रही है यूनिवर्सिटी के दौरा एडमिस के लिए रेगुलर और सेल्फ फाइनाइज्व पार्ट ताइम कोर्सेज में एकडेमिक सेशन 2022-23 के लिए एडमिसन सेल्बी मेड थ्रो ओल इंडिया इंट्रेंट टेस्ट एस पर दा मेरिट लिस्ट इंटर्व्यू इन रेस्पेक्ट ऑफ रेगुलर कोर्सेज अनली तो ए अबिवार एडमिसन इन सर्टिफिकेट डिप्लोमा एडवांस डिप्लोमा कोर्सेज सेल्बी मेड थ्रो इंटर्व्यू ओनली तो एडमिसन जो की सर्टिफिकेट डिप्लोमा और एडवांस डिप्लोमा कोर्सेज में जो एडमिसन होगा वो इंटर्व्यू के बेस्पे अचारे आयमे में वेद, पुरोहितिया, कर्मकांड, धर्मसास्त्र, प्राचीन, व्याकरण, नवे व्याकरण, फलित जोतिस, सिधान्त जोतिस, वस्तुसात्र, साहित, पुराने हितास, प्राकृत भाषा, सर्व दर्शन, प्राचीन, नियाय, वैसिसिक, नवे नियाय, संक्य योग, जयन दर्शन, विमांचा, अदुवेत विधान्ता, विशिस्तुवेत विधान्ता, म. योगा, म. हिंदी साहित्य, म. हिंदु स्टडीज, तो यह सभी जो रेगुलर कोर्सेज हैं, जिसमें की आचारे म. है, म. योगा है, म. हिंदी साहित्य है, म. हिंदु स्टडीज है, इन सभी में, इंट्रेंट एक्जाम के बेस पे एड्मिसन होगा, और इसके जो मिरिट लिस्ट होगी, और इंट्रिव्य होगा, उसके बेस प प्रोइत्य कर्वकांड, संस्कृत जर्नलिजम, जयन विद्ध्या, कंप्यूटर एप्रिकेशन, संस्कृत, वागमय, दर्शन, संस्कृत, व्याकरण, प्रायोगिक, प्रशिच्छन, एवं, संभसन, योगा, एंड नेच्रोपैथी, एडवांस डिप्लोमा, जिसकी डूरेशन है टू येर्थ, जोकी है, जयोतिस, भूसन, वस्तु सास्त्र, जिसकी डूरेशन है शिक्स मंथ, वस्तु सास्त्र, योगा, पुरहुते, कर्मकांड, प्रशिच्छन, जैन, विद्या, पांडूलिपी, विज्यान, अभिलेक, सास्त्र, एप्लिकेशन प्रोसेस, जो एप्लिकेशन प्रोसेस और एप्लिकेशन प्रोसेस और एप्लिकेश पी पो रेगलर और पारट ताइम कोरसेश विल भी त्रिहंडड़ जो रेगलर और पारट ताइम कोरसेश के अप्लिकेशन पिशंत्य से अप्र्थ कि प्रोपीज 4 फिप्टी अधीस के बाद जो अप्लिकेशन पीए वह कंडिडेट डाउंडोड कर सकते हैं एप्लिकेशन फॉर्म को युनिवर्सिटी के वैबसाइट slbsrsv.ac.in से and send it through registered post speed post along with related document and demand draft from any nationalized bank और इसको भेश सकते हैं speed post या register post से जो related document है उसके साथ और demand draft के साथ जो की national bank के दोरा होने चाहिए और जो demand draft है वो in favor of restart slbsns university payable at new daily तो यहां पे जो अगर demand draft बना रहे हैं तो वो slbsns university के दिहाब के उस पे बनेगा favor पे और payable होगा निव डेली में important dates जो है लाजबाजु सास्त्री राश्य संस्कित संस्तान में regular courses के और part-time courses के लिए जो important dates है online application date है 16-5-2022-17-2022 एक जुलाइ 2022 last date है 16 माई 2022 से online application स्टार्ट हो गए है online application with late fee late fee के साथ online application की last date है 2nd of July 2022 से 4th of July 2022 4th of July 2022 last date है online application की late fee के साथ online admit card download online admit card जो download हो सकते हैं 5th of July 2022 से 15th of July 2022 तक date of interest exam इंट्रेंस exam होगा 17th of July 2022 संडे को reservation policy of government of India will be followed जो reservation policy है government of India की उसके नुसार reservation होगा for details please visit our website www.slbsrsb.ac.in details के लिए इस website पे विजिट कर सकते हैं तो यहां पी इस वीडियो में जानकारी दी गई है लाल बासु सास्त्री national Sanskrit university जो की central university है इसके जो admission notification है MA yoga और other courses के लिए यह जो university है accredited A grade by NAC, NAC के दौरा A grade इसको दिया गया है और यह central university है जो की establish होई है act of parliament के दौरा formally इसको SLBSR Sanskrit विद्यापीठ कहा जाता था जो की dim to be university और इस वीडियो में जानकारी दी गई है लाल बासु सास्त्री national Sanskrit university के जो जो गने डेट्स लाल बासु सास्त्री national Sanskrit university के विभिन कोर्सेज में admission लेना चाहते हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं online application form बढ़े जा रहे हैं और जैसके की पता है था लास्ट डेट जो है इसमें विभिन कोर्सेज के लिए यह फर्स्ट ऑफ जुलाई 2022 है और डेट फीज के साथ फोर्ट ऑफ जुलाई 2022 है इंट्रेंस एक्जम जो होगा एमे योगा और अजर कोर्सेज के लिए 17 ऑफ जुलाई 2022 में होगा और जो कंडिटेट्स नाजबाजु साथ्त्री राक्ष्टे संस्के संसान न्यू डेली के एमे योगा और अधर युनिवर्सिटी जैसे की पुने युनिवर्सिटी पटना युनिवर्सिटी लखनो युनिवर्सिटी देव संसिती युनिवर्स certificate आजी के लिए और इसके लिए important course के PDF notes लेना चाहते हैं, online coaching join करना चाहते हैं, वो 9411513974 पे whatsapp कर सकते हैं, और competitive exams की तहरीक लिए एक whatsapp group बना रखा है जिसका लिंक आपको description box में मिल जाएगा चैनल को subscribe आपसे करने ताकि important course के वीडियों मिलते रहें वीडियो को like, share और comment जरू कीजेगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धनेवाद